के कुलगाम में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। दो अलग अलग जगहों पर हुए एनकाउंटर में अब तक छह आतंकी मारे गए हैं। वहीं दो जवान इसमें शहीद भी हो गए। इलाके में अतिरिक्त जवानों को भी तैनात कर दिया गया है और
कश्मीर से बड़ी खबर आ रही है जहां पर आठ टेररिस्ट को बहत्तर हूरों के पास भेज दिया गया है।
इंडिया आर्मी की तारीफ ही कर सकते हैं, पाकिस्तान आर्मी की तो बिल्कुल तारीफ के काबिल नहीं है जी। जैसे आपके जनरल जाते हैं यहाँ से, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जाते हैं जी, आपके तो असासे शो कराने की ज़रूरत ही नहीं है उन्हें, वो जाके वहाँ पूरा आइलैंड खरीद लेते हैं, इससे ज़्यादा क्या असासे शो करवाएं वो अपने। तो वो तो तारीफ के काबिल हैं, लेकिन आपकी आर्मी बिल्कुल जो बड़ी पोस्ट पे बंदे बैठे हुए हैं वो बिल्कुल तारीफ के काबिल नहीं है, बल्कि उन्होंने तो मुल्क का सत्यानाश किया हुआ है।
आप अडियाला जेल को जेल ही नहीं बना पा रहे हैं, आपने तरक्की क्या करनी है? आप आज भी थर थर कांप रहे हैं अडियाला जेल से, आप थर थर। फिर आप कभी कहते हैं जी हमें अफगानिस्तान से बचाया जाए, हमें फलां टीटीपी मार गई है, हमें दहशतगर्दी पे आपने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला ली है। कुछ शर्म करो यार, कुछ शर्म करो। इस
वहाँ पर जो आर्मी को समझा जाता है वो ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती वहाँ पर उन लोगों को। और पाकिस्तान में मतलब पाकिस्तान का जो फ़ख्र है, आर्मी फ़ख्र है पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान की जो आर्मी और इंडिया की आर्मी को कोई मैच तो नहीं है ना बिल्कुल भी।
और अभी भी सर्च ऑपरेशन इन दोनों इलाकों में लगातार जारी है। सूत्रों के मुताबिक इनमें से एक आतंकी हिजबुल मुजाहिदीन का ऑपरेशनल कमांडर फारूक अहमद भट्ट उर्फ उमर है।
फौज के फौज को छोड़ के इधर उधर भाग रहा था, he is not been able to caught. और एक चीज आप नोट करिए, पिछले तीन हफ्त, हफ्तों में फौज ने लिस्ट लगा दी है इन गधों के कमांडर्स को ठोकने की। एक के बाद एक बड़े बड़े कमांडर जा रहे हैं। अभी एक
आप दर हकीकत मैं खुद समझने से बिल्कुल कासिर हूं कि आप क्या हैं, आप हैं क्या। आप तालीम, अगर मैं तालीम पर, मैं तो आखिर तालीम पर नहीं जाता, उसकी वजह यह है कि आपके अंदर तालीम तो बहुत ज्यादा है, इसमें मैं बल्कि जरूरत से ज्यादा है, मैं समझता हूँ। इतनी तालीम होनी नहीं चाहिए थी जितनी आपके पास है।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Jammu Kashmir के कुलगांव में जारी एनकाउंटर में सुरक्षा बलों ने छह आतंकियों को ढेर कर दिया। सुरक्षा बलों ने इससे पहले शनिवार को चार आतंकी को ढेर किया था और रविवार को सुरक्षा बलों ने दो और आतंकी को ढेर किया था। अभी कुछ और आतंकी के छिपे होने की खबर आई है। ऐसे में कुलगाम के दो इलाकों में सुरक्षा बल आतंकियों की तलाश कर रहे हैं। वहीं इस एनकाउंटर में सेना के दो जवान भी शहीद हो गए। ड्रोन के जरिए सुरक्षा बल इन इलाकों पर नजर रख रहे हैं। दो इलाकों में ये सर्च ऑपरेशन जारी है। राजौरी के मांजाकोट आर्मी कैंप के पास आतंकियों ने फायरिंग की है। आतंकियों की इस फायरिंग में सेना के एक जवान घायल हुए हैं। अधिकारियों ने बताया है कि कुलगांव के इस इलाके की घेराबंदी और तलाश अभियान शुरू किए जाने के दौरान आतंकियों के साथ मुठभेड़ हो गई। अधिकारियों ने बताया कि एनकाउंटर स्थल की ड्रोन फुटेज में छह शव पड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन गोलीबारी अभी भी जारी रहने के कारण शव अभी बरामद नहीं किया जा सका। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं।
कश्मीर से बड़ी खबर आ रही है जहां पर आठ टेररिस्ट को बहत्तर हूरों के पास भेज दिया गया है। बहत्तर हूरें तो नहीं, बहत्तर सुअरों के पास जरूर भेज दिया गया है। कल दोपहर से एक खबर आई कि भैया मोटा इनकाउंटर स्टार्ट हुआ है एक गांव के अंदर जिसका नाम है मोडेग्राम, जहां पर इनिशियली ये खबर आ गई थी कि एक हमारे जवान को वहां पर इंजरी हुई है। बहत्तर हूरें तो नहीं, बहत्तर सुअरों के पास जरूर भेज दिया गया है। कल दोपहर से एक खबर आई कि भैया मोटा इनकाउंटर स्टार्ट हुआ है एक गांव के अंदर जिसका नाम है मोडेग्राम, जहां पर इनिशियली ये खबर आ गई थी कि एक हमारे जवान को वहां पर इंजरी हुई है। सैडली उनकी मौत हो गई इन the hospital, वो रिकवर नहीं कर पाए, उनकी इंजरीज काफी सीरियस थी। ये कोई इंट बेस्ड ऑपरेशन स्टार्ट हुआ मोडेग्राम एक गांव है कुलगाम विलेज में, साउथ कश्मीर, कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में, साउथ कश्मीर में, जहां पर इंट बेस्ड कुछ ऑपरेशन स्टार्ट किया, कुछ कासो ऑपरेशन टाइप कुछ स्टार्ट किया, जहां पर हमारे एक जवान को इंजरी उस टाइम पे हुई थी जिनकी बाद में डेथ हो गई। उसके बाद ये इनकाउंटर तो स्टार्ट हुआ, वहां पर काफी गोलीबारी के वीडियोस आप सबने देखे ही होंगे, लेकिन एक और इनकाउंटर उसके बाद स्टार्ट हुआ एक और गांव में जो कुलगाम के अंदर ही है जिसका नाम है चिनीगाम, जहां पर अगेन हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने उस जगह को पूरा सराउंड करा एंड सर्च ऑपरेशन स्टार्ट करे। देख, ये दोनों विलेज मेन रोड के बड़े पास हैं और operations as a matter of fact अभी भी जारी हैं। जो पहली खबर आई है कि साहब एक बड़ा टेररिस्ट जिसका नाम है फरूख नली, जो हिजबुल मुजाहिदीन का एक बड़ा कमांडर माना जाता है, बहुत टाइम से इस रीजन के अंदर सर्वाइव कर रहा है, बहुत टाइम से फौज के फौज को छोड़ के इधर उधर भाग रहा था, he is not been able to caught. और एक चीज आप नोट करिए, पिछले तीन हफ्त, हफ्तों में फौज ने लिस्ट लगा दी है इन गधों के कमांडर्स को ठोकने की। एक के बाद एक बड़े बड़े कमांडर जा रहे हैं। अभी एक एक टाइम पहले एक उसीम उसीम करके एक बंदा गया था जो 2018 से इस रीजन के अंदर एक्टिव था। ये जो फलीक फरूख नली गया है, ये भी बहुत पुराना कमांडर है, करीब तीन चार साल से यहाँ पर इस रीजन के अंदर एक्टिव है और ए प्लस प्लस टारगेट के में माना जाता है। अब आप देखें ये हिजबुल मुजाहिदीन का है। देखिए ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस अभी एक एकजुट करके कुछ करना चाह रही है। जिस एक एक काउंसिल के अंदर इन लोगों ने काम शुरू करा है जिसका नाम है Muttahida Jihad council. Having said that, इनके बीच में काफी अभी भी बैर हैं, उस बैर का फायदा उठा के हमारी इंटेलिजेंस सर्विसेज जो भी काम करती हैं और हमको इंफॉर्मेशन आती है और उस हिसाब में फिर इनकाउंटर्स किए जाते हैं। नाउ ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा गेम है क्योंकि आप पिछले थोड़े टाइम में देखें इंडियन आर्मी ने एक बड़ा ही स्टेप, बड़ा अग्रेसिव स्टेप लिया है कि इस रीजन को पूरी तरह से साफ करना है। ये जम्मू का एक इनकाउंटर जब हुआ था, आपको पता ही है जम्मू रीजन के अंदर काफी सारे सडनली अटैक्स होने शुरू हो गए थे, जब सबने बोला कि भाई देखो अभी कश्मीर सेटल डाउन हो गया, जम्मू जम्मू में इन लोगों ने दोबारा इनिशिएट करा है, तो पूरे पूरी फोकस उस तरफ गया एंड फिर से आप देखेंगे कश्मीर के अंदर इन लोगों ने दोबारा इनिशिएट करने की कोशिश करी है। इस बीच पाकिस्तानी आर्मी के साथ एक सीज फायर वायलेशन के अंदर दो पाकिस्तानी सोल्जर्स की भी डेथ हुई थी और दो पाकिस्तानी पोस्ट को भारतीय सेना ने पूरी तरह से डिचकियां डिचकियां कर दिया था।
नाउ देखिए ये हो क्या रहा है, आप आप देखेंगे कहीं ना कहीं ये जो इलेक्शन के बाद और जो जहां पर जिस तरह से इलेक्शन उस रीजन के अंदर हुआ, वहां से पाकिस्तान का जो पूरा नैरेटिव था वो पूरी तरह से चले गया। आप बोलोगे आदि ऐसे क्या बोल रहे हो यार, वो शेख, वो रशीद इंजीनियर को जिता दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। जैसे मैंने आपको पहले बताया है, थोड़ा वेट करिए उस, उस उसके बारे में मैंने आपको बताया there is something happening in that particular front. मैं अभी कुछ बोलना नहीं चाहता, there is something which is there, wait for that to happen. And of course अगर एक सेपरेटिस्ट को खड़ा करने दिया गया उस जगह के अंदर, तो ये कहीं ना कहीं एक गवर्नमेंट का मूव था टू फाइंड आउट किस तरह की वहां पर सॉलिडारिटी है, किस तरह की फीलिंग्स है, किस तरह का गेम वहां पर करना है आगे जाके, क्योंकि कहीं ना कहीं जिस तरह की ऑपरेशंस अभी आगे जा रहे हैं, जो O G W slash terrorist हैं, जिनको बड़ा क्लियरली फॉरेन एजेंट्स की तरह से डील किया जाएगा और जिनको बड़ी क्लियरली बोल दिया गया है भाई साहब आप अभी O G W O G W कुछ नहीं हो, आप हो गए टेररिस्ट, आपके सिर्फ दो रास्ते हैं, या तो उम्र कैद में जेल में आप सड़िए, या तो आपको हम भून देंगे, या तो आप डेथ पेनल्टी के सामने जाएंगे।
मतलब आपकी प्रायोरिटीज और है, आपकी बिल्कुल प्रायोरिटीज ही और है। आप दर हकीकत मैं खुद समझने से बिल्कुल कासिर हूं कि आप क्या हैं, आप हैं क्या। आप तालीम, अगर मैं तालीम पर, मैं तो आखिर तालीम पर नहीं जाता, उसकी वजह यह है कि आपके अंदर तालीम तो बहुत ज्यादा है, इसमें मैं बल्कि जरूरत से ज्यादा है, मैं समझता हूं। इतनी तालीम होनी नहीं चाहिए थी जितनी आपके पास है, जितनी आपके पास है, लेकिन सारा कुछ नेगेटिव है। आप कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड से फ्रॉड और मनी लॉन्ड्रिंग सीखते हैं, वहां से आप आपके अंदर कौमियत नहीं डाली जा सकती, नेशनलिज्म नहीं डाला जा सकता। चीमा साहब, आप अडियाला जेल को जेल ही नहीं बना पा रहे हैं, आपने तरक्की क्या करनी है? आप आज भी थर थर कांप रहे हैं अडियाला जेल से, आप थर थर। फिर आप कभी कहते हैं जी हमें अफगानिस्तान से बचाया जाए, हमें फलां टीटीपी मार गई है, हमें दहशतगर्दी पे आपने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला ली है। कुछ शर्म करो, कुछ शर्म करो।